Hello students, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने कोटा जिला तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम दोबारा से तीन जिलों को एक साथ करेंगे, नागौर, पाली और बीकानेर। तो इनसे संबंधित जो भी क्वेश्चन होंगे उनको आप बहुत अच्छे से और ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन 56 देखिए, कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए पहचाने जाने वाला लाडनू राजस्थान के किस जिले में स्थित है? कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए पहचाना जाने वाला लाडनू राजस्थान के किस जिले में है? यह नागौर जिले में है। तो लाडनू कहाँ है? नागौर जिले में। किसके लिए प्रसिद्ध है यह? कॉटन की बेहतरीन किस्म के लिए प्रसिद्ध है। नागौर में दसवीं शताब्दी में निर्मित लाडनू किस धर्म विशेष के लिए प्रसिद्ध आध्यात्मिक केंद्र माना जाता है? यह जैन धर्म के लिए माना जाता है। जैन विश्व भारती विश्वविद्यालय के लिए जाना जाता है। यह कहाँ है? नागौर जिले में। विश्व विख्यात संत आचार्य जी तुलसी राजस्थान के किस जिले से संबंधित थे? ऐसे ही क्वेश्चन आपके reet में आने वाले हैं। विश्व विख्यात संत आचार्य श्री तुलसी राजस्थान किस जिले से थे? यह नागौर जिले से थे। तो देखिए, ऐसा मत सोचिएगा कि मैम ने बोला है कि यही क्वेश्चन आएगा, इसी तरीके से क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आएंगे। बहुत ही आसान से प्रश्न होंगे, क्योंकि बहुत आसान प्रश्न जो हैं उन पर आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं कि ये तो सभी कर लेंगे, सभी को आते हैं, और वही क्वेश्चन जो है एग्जामिनर पूछ लेते हैं। नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह को कब संग्रहालय के तौर पर खोला गया? नागौर में स्थित पीर साहब दरगाह को संग्रहालय के तौर पर कब खोला गया? 17 अप्रैल 2008 को खोला गया। कब खोला गया? 17 अप्रैल 2008 को। नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह में रखी कुरान शरीफ किसने लिखी थी? यह लिखी थी हजरत सैयद सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी ने, सुनहरी स्याही में लिखी थी। नागौर में स्थित जो बड़े पीर साहब दरगाह में रखी कुरान शरीफ है वो किसके द्वारा लिखी गई है? सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी के द्वारा लिखी गई है। नागौर में स्थित बड़े पीर साहब दरगाह में कौन सी प्रसिद्ध लोकप्रिय वस्तु सुशोभित है? तो देखिए, हजरत सैयद सैफुद्दीन अब्दुल जिलानी की छड़ी, पगड़ी और उनके द्वारा लिखित कुरान शरीफ। इसके अलावा 1805 सन के भारतीय सिक्के, अब्राहम लिंकन की छवि वाले अमेरिकन सिक्के, इतनी सारी लोकप्रिय वस्तु जो है वो वहां पर रखी हुई हैं। कहाँ? नागौर में स्थित बड़े पीर शाह दरगाह में।
प्रसिद्ध सूफी संत बाबा हरिराम का स्थान नागौर के किस गाँव में है? प्रसिद्ध सूफी संत बाबा हरिराम का स्थान नागौर के किस गाँव में है? यह छोरड़ा गाँव में है। नागौर के छोरड़ा गाँव में है। छोरड़ा नागौर में वार्षिक मेले का आयोजन कब किया जाता है? तो नागौर में वार्षिक मेले का आयोजन जो है वह भाद्रपद चतुर्थी और पंचमी को किया जाता है। क्वेश्चन 64 देखिए, पाली में स्थित 15वीं शताब्दी में निर्मित प्रसिद्ध रणकपुर के मंदिर किसको समर्पित है? तो बहुत अच्छे से पता है आपको, रणकपुर का जैन मंदिर है, तो जैन धर्म से संबंधित है यह और यह आदिनाथ को समर्पित है। रणकपुर के मंदिर जो कि मंदिरों का एक परिसर है, किसके तात्कालिक शासनकाल में बनवाया गया? यह राणा कुंभा के शासनकाल में बना था। नेक्स्ट देखिए, जवाई बाँध किस नदी पर निर्मित है? जवाई बाँध किस नदी पर स्थित है? तो यह बाँध जो है वह जवाई नदी पर ही बनाया गया है और पता है कि लूणी नदी की सहायक नदी है जवाई नदी। नेक्स्ट देखिए, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बाँध जवाई बाँध का निर्माण किसने करवाया था? तो सभी ने ज्योग्राफी में बहुत अच्छे से याद कर लिया होगा कि जोधपुर के महाराजा उम्मेद सिंह ने जवाई बाँध का निर्माण करवाया था जवाई नदी पर। देशनोक करणी माता का मंदिर कहाँ स्थित है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यह बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर देशनोक गाँव में स्थित है। कौन सा मंदिर टेंपल ऑफ रैट्स के नाम से जाना जाता है? टेंपल ऑफ रेट यानी कि चूहा, तो यह चूहों के मंदिर के नाम से जाना जाता है देशनोक का करणी माता का मंदिर, जो कि सफेद चूहों के लिए जाना जाता है। देशनोक करणी माता के मंदिर से जुड़ी किंवदंती अनुसार करणी माता के सौतेले पुत्र का क्या नाम था? तो देखिए, ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो भी अगर एग्जामिनर पूछ लें तो हमें उसका आंसर भी आता है। करणी माता के सौतेले पुत्र का क्या नाम था? लक्ष्मण। नेक्स्ट है क्वेश्चन 71, राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ स्थित है? देखिए very very important question, Rajasthan राज्य अभिलेखागार बीकानेर जिले में स्थित है। बहुत ही अच्छे से याद रखिएगा, राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर जिले में स्थित है। राजस्थान राज्य अभिलेखागार जो बीकानेर में है, किस कारण से शिक्षाविदों और शोधकर्ताओं का यहाँ जमावड़ा बना रहता है?
तो उसकी वजह क्या है? यहाँ स्थित विभिन्न राजस्थानी राजस्थानी रियासतों के विभिन्न भाषाओं के क्या हैं? फरमान, हस्तलिखित प्रतियाँ, फरमानों, संरक्षित प्राचीन प्रशासनिक रिकॉर्ड के कारण जो है यहाँ पर शिक्षाविद और शोधकर्ता जो है वो यहाँ आते हैं। अविजित कहा जाने वाला जूनागढ़ का किला जिसे कोई नहीं जीत पाया, तो इसकी किसके द्वारा बनवाया गया? यह राजा राय सिंह के द्वारा बनवाया गया था, अकबर के जो सूबेदार रहे, ठीक है, राय सिंह के द्वारा जूनागढ़ का किला बनवाया गया था। कहाँ बनवाया गया था? बीकानेर में। अविजित कहा जाने वाला जूनागढ़ का किला कब बनवाया गया था? तो यह 1588 ईस्वी में बनाया गया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 75, जूनागढ़ का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित किया गया है? जूनागढ़ का किला किस प्रकार के पत्थर से निर्मित किया गया है? यह लाल बलुआ संगमरमर द्वारा निर्मित किया गया है। लाल बलुआ और संगमरमर द्वारा निर्मित है जूनागढ़ का किला। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसने और कब करवाया? लालगढ़ पैलेस का निर्माण जो है वह किसने करवाया और कब करवाया? यह महाराजा गंगा सिंह ने 1902 ईस्वी में करवाया गया था। महाराजा गंगा सिंह ने 1902 में लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसकी स्मृति में किया गया है? लाल, लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसकी स्मृति में किया गया है? महाराजा गंगा सिंह के पिता महाराजा लाल सिंह की स्मृति में। महाराजा गंगा सिंह के पिता महाराजा लाल सिंह की स्मृति में महाराजा गंगा सिंह ने लालगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया था। लालगढ़ पैलेस की वास्तुशिल्प की रूपरेखा किसके द्वारा दी गई है? तो देखिए, सर स्विंटन जैकब द्वारा रूपरेखा जो है वह दी गई है। लालगढ़ पैलेस का निर्माण किस प्रकार के पत्थर से किया गया है? तो इसका निर्माण जो है वह केवल लाल बलुआ पत्थर द्वारा किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 80, लालगढ़ पैलेस में किस प्रकार की स्थापत्य शैली देखने को मिलती है? तो किस प्रकार की स्थापत्य शैली दिखाई देती है? राजपूताना, इस्लामी और यूरोपीय। ठीक है, तीन स्थापत्य शैली राजपूताना, इस्लामी और यूरोपीय स्थापत्य शैली देखने को मिलती है लालगढ़ पैलेस में।
इस पैलेस में विकसित म्यूज़ियम किस नाम से जाना जाता है? लालगढ़ पैलेस में जो म्यूज़ियम है, किस नाम से जाना जाता है? यह शार्दुल म्यूज़ियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, कोलायत किसकी तपोस्थली मानी जाती है? तो कोलायत जो है वह कपिल मुनि की तपोस्थली मानी जाती है, जो सांख्य योग के प्रणेता भी रहे। तो सांख्य योग के प्रणेता कपिल मुनि की तपोस्थली कहाँ है? कोलायत बीकानेर में। कोलायत कहाँ स्थित है? तो अभी मैंने आपको बताया, यह बीकानेर में स्थित है। कोलायत नामक झील बीकानेर से लगभग 50 किलोमीटर दूर स्थित है। बीकानेर ज़िले में स्थित कतरियासर गाँव किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कतरियासर गाँव जो है वह जसनाती संप्रदाय के लोगों के द्वारा यहाँ अग्नि नृत्य किया जाता है। हमने जब नृत्य का चैप्टर पढ़ा था तो वहाँ पर हमने ये चीज़ देखी थी। तो कतरियासर गाँव कहाँ है? बीकानेर में। तो यह क्यों प्रसिद्ध है? जसनाथ जी के अग्नि नृत्य के कारण। राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र किस जीव से संबंधित केंद्र है? तो देखिए, उष्ट्र क्या है? तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप क्या होगा? ऊँट। तो राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र जो है, वहाँ क्या होंगे? ऊँट होंगे। तो ऊंटों से संबंधित है। राष्ट्रीय उष्ट अनुसंधान केंद्र का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय उष्ट अनुसंधान केंद्र का संचालन किया जाता है। राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र कितने क्षेत्र में निर्मित है? तो देखिए, बीकानेर में है राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान, याद रखना है आपको। और यह 2000 एकड़ भूमि में निर्मित है। 2000 एकड़ भूमि में निर्मित है राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र, जो कहाँ है? बीकानेर ज़िले में। तो चलिए, क्वेश्चन 87 तक कंप्लीट किए हमने। नागौर, पाली और बीकानेर जिला, तीन जिलों को कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद आपके बस चार या पाँच ज़िले जो है वो बाकी हैं और आपका चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि मैम जो इसका नेक्स्ट चैप्टर है वो उसे कंप्लीट करा दीजिए। पहले ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट होगा, उसके बाद ही उस चैप्टर पर जाएँगे। कोई भी चीज़ अधूरी जो है वो सही नहीं रहती है, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन आपके पूछा जा सकता है, ठीक है? तो सभी चीज़ आपको याद करनी ज़रूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.